और बच्चा लोग कैसे हो? चलो चलते हैं कुछ नया सा करने।
हाँ बच्चों, मौसम कोई भी हो, सर्दी गर्मी बारिश, जब भी हम अपने पैरों को हाथों को ड्राई ड्राई देखने लगते हैं, फेस को देखते हैं तो हम कई बार परेशान से हो जाते हैं। दाग धब्बे या पिंपल्स या रिंकल्स, ऐसी चीज़ें जब हमें लगती है कि हमें क्या यूज़ करें, कौन से प्रोडक्ट खरीदें, वो महंगे होने के साथ साथ कई बार हमें नुकसान भी करते हैं। ऐसे में हम कुछ नेचुरल चीज़ों पर जाते हैं जैसे aloe vera gel वगैरह, पर उसमें भी हमें जब मार्केट से खरीदते हैं तो ये पता नहीं होता कि aloe vera gel एक्चुअल है कितना उसमें। तो चलिए चलते हैं, आज घर में aloe vera gel बनाते हैं। हमारे घर में आंगन में aloe vera का पेड़ होता है, उसे लाते हैं और उसमें कुछ नेचुरल चीज़ों को मिलाकर घर में बनाते हैं aloe vera gel. थोड़ा बनाते हैं लेकिन घर में अच्छा बनाएंगे। यहाँ देखिए, मैंने काफ़ी बड़ी-बड़ी पत्तियाँ aloe vera की तोड़ दी हैं, उन्हें वॉश कर लिया है और मैंने जो चीज़ें यूज़ की हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये है आलमंड ऑयल। आलमंड ऑयल हो तो बहुत ही बढ़िया, हमारी स्किन के लिए विटामिन ई इसमें भरपूर मात्रा में होता है। पर इन केस ना हो तो मैं आगे आपको बताऊंगी कि इसके बदले हम कौन सी चीज़ को बढ़ा सकते हैं। दूसरी चीज़ है कोकोनट ऑयल, जो हमारे घर में हमेशा होता है, बालों के लिए, स्किन के लिए हमेशा हम लोग लाते ही हैं। तीसरी चीज़ ली है मैंने केसर। केसर के कुछ धागे मैंने पानी में भिगो दिए हैं। ये केसर भी हमारी स्किन को बहुत ही हेल्दी रखती है। केसर नहीं डालेंगे तो प्लेन वाइट बनेगा, नहीं अगर डालेंगे तो हल्का येलो बनेगा। उसके बाद लिया है मैंने विटामिन ई के कैप्सूल। अगर आप आलमंड ऑयल डाल रहे हैं तो आप विटामिन ई के कैप्सूल एक या दो डालिए। अगर आपके पास आलमंड ऑयल नहीं है तो विटामिन ई के कैप्सूल चार से पाँच डाल दीजिए। ये है मेरे पास जेल। जेल जो होता है दो टाइप का जिलेटिन होता है, मार्केट में मिलता है, एक ये और एक ये। दोनों में से आपको जो अच्छा लगे वो आप डाल सकते हैं। ये देखिए, ये वेज जेल है और वो रेड मार्क वाला जेल है, जिलेटिन है। तो आप जो भी डालना चाहें आप उतना ही यूज़ करें। अब सबसे पहले हम जो aloe vera की जो पत्तियां लाए हैं उन्हें छील लेते हैं। इससे पहले मैंने आपको aloe vera का ऑयल बताया है, बहुत ही हेल्दी होता है हमारे हाथों के लिए, पैरों के लिए, बालों के लिए, बहुत ही स्वस्थ कर देता है हमारे बालों को। तो अब ये हम बना रहे हैं जेल। ये देखिए, इस तरीके से जेल को निकालते जाइए। मैंने काफ़ी सारा जेल निकाल लिया है, करीब करीब मैंने एक बोल निकाल लिया है। अब इसे हमें क्या करना होगा, मिक्सर के जार में डालना होगा। हम जब घर में कोई भी चीज़ बनाते हैं तो हमें पूरा पता रहता है कि हम कौन सी नेचुरल चीज़ों को यूज़ कर रहे हैं। आप केसर के बदले हल्का सा हल्दी पाउडर भी यूज़ कर सकते हो।
अब इस जेल को थोड़ा सा ग्राइंड कर लीजिए। ये करीब करीब 200 ग्राम के आसपास है। यहाँ देखिए मैंने 200 ग्राम पानी लिया था और उसमें जेल डाल के देखा था कि कितने जेल से ये बन जाता है। ये देखिए मैंने आधे आधे चम्मच को डालकर चेक किया था कि ये जेली फॉर्म में कितनी देर में बन जाता है। तो अब मुझे पता है ये कितने जेल में ये जेली टाइप में बन जाएगा। ये पानी है दोनों ग्लास, इन्हें मैं हटा देती हूँ। ये सिर्फ मैंने चेक करने के लिए बनाया था। अब हमें aloe vera को छानना होगा। एक पैन ले लीजिए और उसमें अच्छे से इसे छान लीजिए। वैसे तो aloe vera नॉर्मली हमें लेकर फेस पर, हाथ पैरों पर लगाना चाहिए, लेकिन चिपचिपा होने की वजह से हम कई बार इरिटेट होते हैं, इसे नॉर्मल ऐसे यूज़ नहीं कर पाते। इसे बहुत अच्छे से छान लीजिए। थोड़ा छानने में देर ज़रूर लगेगी क्योंकि चिपचिपा होता है और लास्ट में ये चीज़ बच जाती है। अब इसे रखते हैं हम स्लो गैस पर और इसे पकने देते हैं। जैसे ही हम इसे पकाना शुरू करेंगे आप देखेंगे इसमें काफ़ी सारी साइडों से झाग आती जाएगी। अब धीरे-धीरे इस झाग को हमें हटाना होगा। जितना हम अच्छे से इसे क्लीन करते जाएंगे उतना ही हमारा aloe vera gel क्लीन बनेगा। हम कोई भी केमिकल नहीं डाल रहे, कोई प्रिजर्वेटिव नहीं डाल रहे, बस इसे इसको इस तरीके से साफ करते जाना है। इसीलिए मैं आपसे कहूँगी कि आप बहुत ढेर सारा एक साथ ना बनाएं, थोड़ा-थोड़ा बनाएं, आठ दिन में फिर से बनाएं। अब ये मैंने क्लीन कर दिया, इसमें आधे चम्मच से कम मैंने वेज जिलेटिन डाल दिया इसके अंदर। बस इसे थोड़ा सा पकाएंगे तो ये घुल मिल जाएगा। ये देखिए ये मिक्स हो गया है, बहुत थोड़ा सा ही जेल हमारे पास बचा है। अब अगर ये लम्स हैं इसमें तो आप छान लीजिए, वैसे इसमें अभी लम्स नहीं है तो मैंने इसे एक बोल में डाल दिया है। इसे हम थोड़ा ठंडा होने देते हैं। अब इसमें थोड़ा सा केसर जो मैंने भिगो के रखा है वो डाल देते हैं। कितना प्यारा सा कलर आ रहा है ना इसमें। अब इसमें डाल दीजिए आलमंड ऑयल। यहाँ मैंने दो छोटे चम्मच आलमंड ऑयल डाल दिया है। बादाम का तेल डालने के बाद मैं यहाँ डाल रही हूँ नारियल का तेल। तीन चम्मच मैंने नारियल का तेल डाला है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो ईवियन के कैप्सूल। ये भी हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छे हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने डाल दी हैं और जेल फॉर्म में लाने के लिए हमने इसमें आधा चम्मच जेल जिलेटिन डाला है, वो भी वेज डाला है। आप चाहें तो अब इसे ऐसे ही रख दीजिए, तीन चार घंटे में ये सेमी लिक्विड ही बन जाएगा जैसा हमें चाहिए। बहुत जल्दी है तो आप आधा घंटा इसे फ्रिज में रख दीजिए। बस ये तैयार हो गया। इसे यूज़ कीजिए फेस पर, हाथों में, और इसे यूज़ करके आप बहुत ही अपने आप को स्वस्थ पाएंगे, बहुत ही अच्छा होगा आपकी स्किन के लिए। और इसे थोड़ा बनाइए, थोड़ा ही यूज़ कीजिए और इससे ज़्यादा हमने कोई केमिकल नहीं डाला है। हमेशा इसे फ्रिज में ही रखिए। ये ठंडा ठंडा जेल आपको बहुत ही मतलब आराम देगा। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।